दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. अपने देश में एक बड़ी समस्या केंद्र और राज्यों के रिश्तों की है और ये आज से नहीं है, ये आज़ादी मिलने के बाद से ही लगातार ये समस्या खड़ी होती रही है। जब बहुत बेहतर जनतंत्र माना गया, बहुत अच्छी व्यवस्था मानी गई, बहुत ही शानदार लीडरशिप मानी गई, तब भी केंद्र और राज्यों के बीच में कई बार खटास हुई। हमने कश्मीर से केंद्र, kerala से केंद्र और punjab से केंद्र को कई बार आमने सामने देखा है, टकराते हुए देखा है और इन राज्यों की सरकारें तक डिसमिस कर दी गईं। बाद के दिनों में कर्नाटक, tamil nadu, अनेक बिहार, कोई राज्य छूटा नहीं है जहां सरकारें डिसमिस की गईं। ये सब हम सब ने देखा है। इस दरमियान भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार के इस कार्यकाल में हमने देखा है कि एक नया पैटर्न है और वो क्या पैटर्न है? गवर्नर्स जो हैं राज्यों में वहीं पर ज्यादा होस्टाइल हैं या एग्रेसिव हैं राज्य सरकार को लेकर, जहां पर विपक्ष की सरकारें हैं। यानी जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार राज्य में है वहां राज्य और केंद्र के बीच का रिश्ता शानदार है। यानी governor साहब और मुख्यमंत्री जी दोनों के रिश्ते बहुत ही मधुर, बहुत शानदार हैं, कहीं नहीं सुना गया कोई इस तरह का झगड़ा। लेकिन जहां-जहां विपक्ष की सरकारें हैं वहां-वहां जो केंद्र द्वारा नियुक्त राज्यपाल महोदय लोग हैं वो कोई न कोई समस्या समय-समय पर खड़ा करते रहते हैं। और कुछ राज्यपाल तो इस बात के लिए अपने देश में चर्चित हो गए हैं कि वो कंटिन्यूअस, लगातार इलेक्टेड जो स्टेट गवर्नमेंट है उस पर समस्या पैदा करते रहे हैं, उन, उन, उनको कोई ना कोई उस, उनके कामकाज में खलल डालते रहे हैं। अब tamil nadu का जो मसला है वो आप जानते हैं, आपने सुना होगा, अखबारों में पढ़ा होगा, कभी-कभी टीवी में भी खबर चल जाती है, हालांकि बहुत कम, लेकिन वो एक गंभीर समस्या है। डीएमके और मुख्यमंत्री mk stalin, यानी पार्टी और सरकार दोनों ने अनेक बार केंद्र से गुहार लगाई कि वहां के राज्यपाल को नियंत्रित किया जाए और उनको, उनको किसी तरह से कहा जाए कि वो जो संसदीय मर्यादा है, विधानसभा से जो बिल पास होते हैं उनको वो जरूर मंजूरी दें, क्योंकि वो राज्य के हित में है, जनहित में है। दोस्तों, ये समस्या बिल्कुल दिल्ली के बगल वाले राज्य, बिल्कुल पास, आई मीन चार पांच घंटे में पहुंचा जा सकता है, उस punjab में खड़ी हो गई है, जहां पर केंद्र स्वयं मानता है कि वो एक सरहदी सूबा है, बहुत संवेदनशील इलाका है, वहाँ की सरकार को केंद्र का भरपूर प्रचंड समर्थन मिलते रहना चाहिए। एक पॉलिसी केंद्र की है कि संवेदनशील जो राज्य हैं या सरहद से जुड़े जो राज्य हैं, उनको केंद्र आँख मूंद कर समर्थन देता है, संरक्षण देता है। लेकिन भगवंत सिंह मान की जो सरकार है आम आदमी पार्टी की, उसकी सबसे बड़ी जो नाराजगी इस समय केंद्र से है, उसमें एक ये भी है कि वो जो governor साहब हैं पंजाब के, वो बनवारी लाल पुरोहित जी, वो खलल डाल रहे हैं और वो कोई काम नहीं होने दे रहे हैं सरकार का। अभी जो दोस्तों जो रिसेंट जो डेवलपमेंट है कि इस फ्राइडे को, शुक्रवार को मुख्यमंत्री साहब ने वो दो दिन का सेशन पंजाब विधानसभा का बुलाया था, बहुत सारे जो पेंडिंग महत्वपूर्ण कुछ बिल थे उसको पास करने के लिए। इस पर बहुत ही केंद्र, अरे राज्यपाल और सरकार, इन दोनों के बीच में बहुत ही ज़बरदस्त टकराव सामने आया और राज्यपाल साहब ने तो कहा कि कोई बिल हम नहीं वो करेंगे, ओके। और इस तरह से उन्होंने असेंबली सेशन को ही इलीगल घोषित कर दिया। अब 30 अक्टूबर को कहा है भगवंत मान ने अपनी सरकार की तरफ से कि 30 अक्टूबर को सुप्रीम कोर्ट में इस मामले में वो जाएँगे और कहेंगे कि इस मसले का समाधान कोर्ट अब खोजे। इसलिए ये जो दो दिन का सेशन बुलाया गया था इसको इस एडजर्न किया जाए। तो स्पीकर ने इस पर सलाह मांगी सरकार से और फिर पार्लियामेंट्री अफेयर्स मिनिस्टर ने रेजोल्यूशन पेश किया और इस तरह से हाउस एडजर्न होने के लिए मतलब कह दिया गया। इस पर विपक्ष के जो जो विधायक हैं, खासकर परगट सिंह जो कांग्रेस के वहां प्रमुख नेता हैं, उन्होंने ये कहा कि राज्यपाल से टकराव के इश्यू पर जो राज्यपाल महोदय जिनको राज्य सरकार के बिल और राज्य सरकार के फैसलों को ओके करना चाहिए, वो जो टकराव मोल ले रहे हैं, वो जो स्थितियां पैदा कर रहे हैं कि सरकार फंक्शन न कर सके, वो गलत है। हम उस पर राज्य सरकार के साथ हैं। उस मुद्दे पर राज्यपाल की असंवैधानिक दखलंदाजी पर हम भगवंत सिंह मान की सरकार के साथ हैं, ये कांग्रेस के विधायक ने कहा, जो वहां के प्रमुख विधायक हैं विपक्ष के। लेकिन एडजर्नमेंट जो हुआ है सेशन का, वो जो प्रस्ताव है या वो जो फैसला है, हम उसके पक्ष में नहीं हैं। अगर सदन बुलाया गया था तो उसे होते रहने देना चाहिए था, ये बात उन्होंने कही है। अब दोस्तों ये जो मसला है मैं समझता हूं कि बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि एक राज्यपाल जो केंद्र द्वारा नियुक्त है संवैधानिक प्रावधानों के हिसाब से, आमतौर पे देखा गया है कि केंद्र की इच्छा के बगैर वो ऐसा कुछ कर नहीं सकते।
अगर ऐसा होता तो अनेक स्टेट जो BJP रूल्ड हैं, वहाँ भी ऐसी समस्या आती। अगर वो निष्पक्षता, ऑब्जेक्टिविटी के साथ ये कर रहे होते तो। तो आखिर विपक्ष शासित राज्यों में ही ये समस्या क्यों पैदा हो रही है? चाहे वो kerala हो, kerala में हमने देखा है कि राज्य सरकार और राज्यपाल के बीच में कितना टकराव होता रहा है और अभी भी जारी है। tamil nadu का तो भयानक मतलब मामला है। इसके अलावा हमने दूसरे और स्टेट्स में देखा है। बंगाल में तो आप इतिहास है, अब पंजाब में भी दिखाई पड़ रहा है। तो ये मुझे लगता है कि केंद्र को एक प्रचंड बहुमत वाली सरकार केंद्र की है, मुझे लगता है कि उसको सभी राज्यों को मौका देना चाहिए कि वो अपनी जनता की इच्छा, जनता की अपेक्षाओं के मुताबिक काम कर सकें, जनहित जिसको वो समझते हैं उसके अनुसार फैसले ले सकें। उनके विवेक पर उनको छोड़ा जाना चाहिए, आखिर जनता ने चुना है। मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं केंद्र को इस मामले में राज्यपालों से विमर्श करना चाहिए और राज्य, केंद्र और राज्यपाल तीनों को इस बारे में संवैधानिक प्रावधानों को अमल करना चाहिए। ये हमारी थी दोस्तों आज NewsManthan में पहली खबर। दूसरी खबर एक इंटरेस्टिंग खबर हमने देखी आज के अखबार में, और वो खबर बहुत दिलचस्प है क्योंकि चुनाव शुरू हो गया है दोस्तों। तो मैं समझता हूं कि ये खबर देश भर में, इस खबर में जो बात कही गई है 2024 से पहले ही आप देखना शुरू करेंगे, क्योंकि लोकसभा के चुनाव के लिए कैंपेन जल्दी इस बार शुरू हो जाएगा, जहां तक मेरा अनुमान है। आप देख रहे हैं विधानसभा के पांच राज्यों के चुनाव होने जा रहे हैं, बहुत पहले से अभियान शुरू हो गया। तो चुनाव अभियान के दरमियान हेलीकॉप्टरों का तांता लग जाता है। इस पर एक बड़ी दिलचस्प खबर जो अंग्रेजी का अखबार है, बिजनेस अखबार बिजनेस स्टैंडर्ड, उसने छापी और उस खबर को दैनिक भास्कर ने भी, चूंकि उनका उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट है, कोलेबोरेशन है, उसके तहत दैनिक भास्कर ने भी छापी है। वो खबर बड़ी दिलचस्प है और वो ये है, मैं उनको उनके उनके आ, उनकी खबर के अनुसार आपको ये फैक्ट्स दे रहा हूँ कि देश में इन दिनों दोगुना मांग बढ़ गई है हेलीकॉप्टरों की, जो जो चार्टर helicopters हैं, और अपने देश में कुल हेलीकॉप्टरों की संख्या दो सौ चौवन है। हम मानते हैं कि हम बहुत विकसित हो गए हैं, बहुत ताकतवर हो गए हैं, लेकिन हमारे पास दो सौ चौवन हेलीकॉप्टर हैं। ये Rotary Wing Society of India का डेटा है, कोट किया गया है रिपोर्ट में। और दस एक हज़ार जो हेलीकॉप्टर हैं वो अमेरिका में हैं, ब्राज़ील में भी इससे ज़्यादा हैं। तो बड़ा अचरज हुआ कि हेलीकॉप्टरों की संख्या हमारे देश में वाकई कम है। तो चुनाव प्रचार करने वाले नेताओं को काफ़ी कोफ्त होती होगी कि उनको उनको हेलीकॉप्टर क्यों नहीं ज़्यादा मिल रहे हैं। तो दोस्तों, लेकिन हेलीकॉप्टरों पर उस पार्टी ने ज़्यादा उनका उनका चुनाव के दरमियान उनका कब्जा हो जाता है, क्योंकि वो पहले ही हायर कर लेते हैं, पहले ही कॉन्ट्रैक्ट साइन कर लेते हैं हेलीकॉप्टर प्रदान करने वाली कंपनियों से कि भाई उनके, उनको दिया जाए इतने हेलीकॉप्टर। अब विपक्ष के जो लोग हैं और क्षेत्रीय पार्टियों के लोग हैं, उनको बड़ी परेशानी हो जाती है कि उनको तो बहुत कम मिलते हैं। तो उन्होंने कोट किया है कि दो सौ चौवन में जो हेलीकॉप्टर है 190 हेलीकॉप्टर पब्लिक सेक्टर सरकारी कामकाज से जुड़े रहते हैं। और इसमें जो है, बाकी जो बचते हैं हेलीकॉप्टर वो 60-70 के आसपास हैं, जो इलेक्शन में इधर से उधर मंडराते रहते हैं आकाश में, और जब नीचे उतरते हैं तो गांव देहात में हेलीपैड पर धूल की आंधी उड़ने लगती है और लोग जो हैं उमड़ते हैं। बहुत सारे गरीब गुरबा गांव देहात के लोग उमड़ते हैं, देखते हैं कि ये कौन सी उड़न उड़न खटोला आ गया, और नेता से ज़्यादा उड़न खटोला को देखना शुरू करते हैं। बहुत सारे लोग तो रैली होने लगती है तब भी उड़न खटोला के आसपास रहते हैं। तो वे जो हेलीकॉप्टर हैं दोस्तों, इस इलेक्शन में पांच राज्यों के, उनका भी काफ़ी मज़ा होगा, काफ़ी उनको देखने के लिए भीड़ उमड़ेगी और इस तरह से नेताओं के पास भी जाएगी। एक घंटे का किराया बताया जा रहा है कि इस समय साढ़े चार लाख के रुपए के आसपास है। कुछ एक क्षेत्रों में ये छः से पौने सात लाख भी हो गया है, खासकर जो अमीर राज्य हैं देश के। सबसे ज़्यादा जो एक्वायर किया गया है या एक्वायर किया जा रहा है हेलीकॉप्टर या कॉन्ट्रैक्ट पर लिया जा रहा है, उसमें उस पार्टी का नाम है भारतीय जनता पार्टी, जो सत्ताधारी दल है। इसके बाद जो अन्य पार्टियां हैं और क्षेत्रीय दल भी एक दो हेलीकॉप्टर जो हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि मैनेज हो जाए। कांग्रेस पार्टी तो कर ही रही है, लेकिन सबसे अधिक हेलीकॉप्टर BJP के पास जा रहे हैं या जाने वाले हैं, ऐसी खबर में कहा गया है। तो ये हेलीकॉप्टरों की जो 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 उड़ान है वो इस चुनाव में आपको दिखेगी और ये केवल नवंबर दिसंबर तक थम नहीं जाएगी, इसके बाद भी ये जारी रहेगी, क्योंकि 2024 के चुनाव के लिए इस चुनाव के बाद भी मैं समझता हूं कि काफ़ी सिलसिला जारी रहेगा, एक सीक्वेंस बना रहेगा। दोस्तों दोस्तों आज इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।